अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, NOORANI KHABAREN में आपका खैर मकदम है। नाजरीन, deepika padukone के jnu दौरे पर bjp के पीछे हटने की क्या है ख़ास वजह, आइए जानते हैं हमारी इस खास रिपोर्ट में। केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने अपनी ही पार्टी के प्रवक्ता तेजिंदर पाल सिंह बग्गा को लगाई फटकार। हाल ही में रिलीज हुई फिल्म chappak पर तेजिंदर बग्गा और रमेश बिधूड़ी की बेतुकी बयानबाजी पर उन्हें प्रकाश जावड़ेकर की फटकार का सामना करना पड़ा। इसके बाद प्रकाश जावड़ेकर फिल्म के समर्थन में सामने आते दिखे। उन्होंने अपने बयान में कबूला कि उनकी पार्टी किसी भी तरह से फिल्म chappak का बहिष्कार नहीं कर रही है। अभिनेत्री दीपिका भारत की एक स्वतंत्र नागरिक हैं और उन्हें कहीं भी आने जाने की स्वतंत्रता का अधिकार है। जावड़ेकर के इस बयान से साफ तौर पर उनका डर देखा जा सकता है। अगले महीने 8 फरवरी को होने वाले चुनावों में उनका हार का खौफ दिखाई दे रहा है, क्योंकि देश का युवा वर्ग और ख़ास कर की लड़कियां इस फिल्म के समर्थन में उतरे हैं। इस फिल्म की कहानी सोशल कॉज और महिलाओं व बच्चियों के साथ बढ़ती बदसलूकी पर आधारित है, जिस पर bjp के नेताओं द्वारा की गई बेतुकी बयानबाजी का खामियाजा उनको दिल्ली चुनाव में उठाना पड़ सकता है। इसी डर से जावड़ेकर अपनी पार्टी को बचाते दिख रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी ऐसे मुद्दों को लेकर अपना राजनीतिक लाभ उठाती रही है। इससे पहले भी deepika padukone की चर्चित फिल्म पद्मावत को लेकर भी bjp विरोध प्रदर्शन करती दिखी, लेकिन अब दिल्ली के चुनावों को देखते हुए इस मामले में bjp पीछे हटती नजर आ रही है। अल्लाह हाफिज़।